हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी shweta ma'am और ये आपका क्लास थर्ड का ईवीएस, ये आपका क्लास थर्ड का ईवीएस और ईवीएस में आज हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर सेकेंड। चैप्टर सेकेंड का नाम क्या है? My body, ठीक है, मेरा शरीर। अपने शरीर के बारे में हम जानेंगे, इसमें स्टडी करेंगे। और यहाँ से शुरू हो रहा है आपका एमसीक्यू, ठीक है। तो सबसे पहले आप ऊपर क्या लिख देंगे? आप ऊपर चैप्टर, चैप्टर इसमें डाल देंगे, चैप्टर सेकेंड और नाम लिख देना आप चैप्टर का, ओके। उसके बाद हम यहाँ से शुरू करेंगे पहले एमसीक्यू। एमसीक्यू का मतलब क्या होता है बेटा? देखो ये एम, ये सी और ये क्यू, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि ऐसा क्वेश्चन जिसमें कि आपको चार आंसर दिए होते हैं और इनमें से आपको सेलेक्ट करके एक आंसर पे जब एक पर, अ, सही करेक्ट करना पड़ता है कि ये आपका सही आंसर है, इसमें से चारों में से सेलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो एमसीक्यू, अब इसको आप बोल बोल करके अच्छी राइटिंग में, सुंदर राइटिंग में लिखना। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है? Each part of the body, each part of the body has a, कह रहा है कि जो हमारी बॉडी का प्रत्येक पार्ट है, ईच का मतलब हर एक पार्ट जो होता है वो उसका नाम डिफरेंट नेम होता है। आंसर इसमें दिया हुआ है सेम नेम। क्या हमारे बॉडी के सारे पार्ट का सेम नेम होता है? नहीं, तो ये आंसर तो होगा नहीं। दूसरा कह रहा है कि हमारे बॉडी के सभी पार्ट का नाम डिफरेंट होता है। डिफरेंट मतलब अलग-अलग, जैसे पैर होता है, हाथ होता है, सिर होता है, ठीक है, तो डिफरेंट नेम होता है। तो सही आंसर क्या होगा हमारा बच्चों? डिफरेंट, ओके। तो हम इस वाले आंसर पर टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है द प्रोटेक्ट द हेड, कह रहा है कि क्या चीज है जो हमारी हेड को, हेड मतलब क्या होता है बच्चों? सिर होता है, हमारे सिर को प्रोटेक्ट करेगा। प्रोटेक्ट का मतलब क्या होता है? प्रोटेक्ट का मतलब होता है सुरक्षा देना, ठीक है ना, उसको सेफ रखना। तो इसमें से क्या चीज है जो हमारे हेयर, जो हमारे हेड को प्रोटेक्ट करता है? तो पहला आंसर दिया है हेयर, दूसरा दिया है आईज, तीसरा दिया है नोज। क्या नोज हमारे हेड को प्रोटेक्ट करता है? नहीं। क्या आईज करता है? नो। क्या हैंड्स करता है? नो। तो क्या करता है? हेयर। हेयर क्या करता है? हेयर यानी कि हमारे सिर पर जो बाल होता है वो हमारे हेड को क्या करता है बच्चों? प्रोटेक्ट करता है, ओके, यानी कि उसको सुरक्षित करता है। कैसे करता है वो आगे अभी हम क्वेश्चन आंसर में देखेंगे। तो बच्चों यहाँ तक देख लिया आपने। अब मैं इसको वीडियो को यहीं छोड़ रही हूँ आपके लिखने के लिए। अब आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करना है। पॉज का मतलब कि यहीं पर इसको रोक देना है और रोक करके आपको पहले इसको राइट डाउन करना है, ठीक है। तो रोकते कैसे हैं, वीडियो पॉज करने आता है बच्चों आप लोगों को? नहीं आता है तो मैं आपको बता दूं। देखिए जैसे आपका वीडियो ऐसे चल रहा है ना, आपका वीडियो सपोज करो यहाँ ये आपका यूट्यूब पर वीडियो चल रहा है, इसको जब आप ऐसे टच करेंगे तो इसमें यहाँ सेंटर में ऐसे दो लाइन दिखेगी, ठीक है। जब आप टच करेंगे ना तो दो लाइन दिखेगी। इस दो लाइन को भी जब आप टच कर देंगे ना तो वीडियो वहीं रुक जाएगा। अब वापस आपको चलाना पड़ेगा, वापस इसको टच करो, वापस चलने लगेगा, फिर टच करोगे रुक जाएगा, ठीक है। तो आपको एक बार ही टच करना है तो रुक जाएगा, फिर एक बार ही टच करना है तो चलने लगेगा। तो आप वीडियो को यहीं पॉज करिए, रोकिए और इसको अच्छी तरीके से सुंदर राइटिंग में पहले लिख लो, ठीक है। मैं थोड़ी देर रुकी हूँ ताकि आप वीडियो को पॉज कर लें, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सबने पॉज कर लिया तो वीडियो को यहीं रोक करके और आपको लिख लेना है, ओके। अब हम नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। ये देखिए नेक्स्ट है आपका यहाँ से क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, eyes help to see and dash things. कह रहा है जो हमारी आंखें होती हैं वो हेल्प करती हैं देखने में, बिल्कुल सही बात है, देखने में मदद करती हैं, और साथ एंड डैश थिंग्स और क्या करती हैं, तो आंसर दिया है फॉरगेट। फॉरगेट मतलब भुलाने में, कोई चीज़ों को भुलाने में हेल्प करेंगी क्या हमारी आंखें? नहीं, ठीक है। अवॉइड करने में यानी कि उस पर ध्यान न दो, है ना, ऐसे ऐसा भी नहीं है, तो ये भी हमारा आंसर रॉन्ग है। तो हमारा सही आंसर क्या है, रिकॉग्नाइज। रिकॉग्नाइज का मतलब होता है कि उस चीज़ को पहचानने में, ठीक है, देखने में और साथ में उसकी पहचान करने में, चीज़ों की पहचान करने में। आपके सामने टमाटो पटैटो रख दिया जाएगा तो आप तो आराम से पहचान लोगे कि ये टमाटो है और ये पटैटो है। तो चीज़ों को आपने देखा भी और साथ में उसको रिकॉग्नाइज भी किया, उसकी पहचान भी की। तो इसमें आईज क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। ओके बच्चों, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। अब क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, द लेग्स हेल्प टू, यानी कि हमारे जो पैर होते हैं, लेग्स एस यहाँ पे लगा है क्योंकि दोनों पैर की बात कर रहा है। जो हमारे पैर होते हैं वो किस चीज़ में मदद करते हैं, सिट यानी कि बैठने में मदद करते हैं, या मूव यानी कि चलने में मदद करते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारे पैर हमको मूव करने में यानी कि चलने में हमारी हेल्प करते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब देखिए फिर मैं रुकी हूँ, आप ये वीडियो को क्या करेंगे, पॉज करेंगे, है ना, और क्वेश्चन नंबर थर्ड और फोर्थ यहाँ तक लिखेंगे। तो आप वीडियो को रोको यहीं पर और पहले थर्ड और फोर्थ लिख लो, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर, सॉरी बी, ए वाला तो हो गया हमारा एमसीक्यू, बी क्या दिया है, क्वेश्चन आंसर, है ना। तो हम इसमें अब कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन आंसर में आपका क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन आंसर देखिए ये आगे पूरा आपका, ठीक है। अब क्वेश्चन आंसर में फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, how does the hair help you in summer and winter. Hair आपके बाल किस तरीके से आपकी हेल्प करते हैं, मदद करते हैं समर सीजन गर्मी के मौसम में और विंटर सीजन यानी कि सर्दी के मौसम में आपके बालों का क्या रोल होता है। अगर भगवान ने सिर के ऊपर बाल दिए हैं तो ज़रूर उसका कोई काम होगा, ठीक है। बिना किसी काम के हमारी बॉडी में कोई भी पार्ट नहीं होता है। अगर हमारी बॉडी के अंदर या बॉडी के बाहर कोई पार्ट है तो उसका वहाँ पर यूज़ ज़रूर होता है। तो सिर के ऊपर जो हेयर होता है उसका काम क्या होता है बच्चों, कि वो हेयर हमको समर में, समर गर्मी के मौसम में वो बाल हमको क्या करता है कि ज़्यादा गर्मी से, सनलाइट से बचाता है, प्रोटेक्ट करता है, सुरक्षित करके हमारे सिर को ठंडा रखने का काम करता है। और विंटर में क्या करता है, सर्दी के मौसम में हमारे सिर पर पूरा चारों तरफ से बाल रहता है तो कवर करके उसको ठंडी से बचाता है, यानी कि उसको वार्म यानी कि गर्म रखता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, the hair keeps us cool, यानी कि हमको रखता है कूल यानी कि ठंडा रखता है इन समर, समर में हमको ठंडा रखता है, एंड वार्म इन विंटर, और हमको विंटर सीजन में वार्म यानी कि गर्म रखता है। ओके, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। सेकेंड क्या कह रहा है, what is the use of ears, हमारे कान का काम बताइए, ठीक है ना। यूज ऑफ ईयर्स मतलब हमारे जो दोनों कान हैं उनका क्या यूज है, क्या इस्तेमाल है। तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ears helps us to listen various sound. Ear जो होता है वो हेल्प करता है लिसन यानी कि सुनने में। क्या सुनने में, वेरियस का मतलब होता है अलग अलग, भिन्न भिन्न प्रकार के साउंड का मतलब होता है आवाज। भिन्न भिन्न प्रकार के आवाज़ों को हम जो सुन सकते हैं वो किसके द्वारा, अपने कान के द्वारा सुन सकते हैं। तो ये हमारे ईयर का काम होता है, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, how do nostrils help you. कह रहा है नॉस्ट्रिल जो होता है वो आपकी मदद कैसे करता है। अब आप नॉस्ट्रिल जानते हैं, जो नोज होता है ना, हमारी जो नाक होती है, उस नाक में ये जो दो ऐसे ऐसे होल होते हैं बच्चों, ये देखिए, ये देखिए नाक में जो ऐसे दो होल होते हैं ना, इनको बोला जाता है नॉस्ट्रिल। तो कह रहा है नॉस्ट्रिल किस तरीके से How do nostrils help you, nostril आपकी मदद कैसे करते हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? नॉस्ट्रिल्स हेल्प, दो नॉस्ट्रिल है ना तो इसलिए यहाँ पे एस लगाए हैं। Nostrils help us in smelling, यानी कि हम किसी चीज की सुगंध ले सकते हैं नॉस्ट्रिल के द्वारा। डिफरेंट थिंग्स है ना, स्मेलिंग डिफरेंट थिंग्स, अलग अलग थिंग्स के हम स्मेल ले सकते हैं और साथ में ब्रीदिंग करते हैं, यानी कि सांस लेते हैं। तो सांस लेने में और अलग अलग चीज़ों को स्मेल करने में, उनकी सुगंध लेने में हमारे हेल्प करते हैं नॉस्ट्रिल्स। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया हमारा question number third. Question number four क्या कह रहा है? What are the main uses of tongue. Tongue यानी कि हमारा जो जीभ होता है उसके मेन, उसका मुख्य काम बताइए, है ना, मेन यूजेस बताइए, उसका मुख्य उपयोग क्या होता है। तो हम क्या करते हैं, the tongue helps us to, tongue हमारी कैसे मदद करता है टेस्ट में और टॉक में। टेस्ट में यानी कि हम कोई चीज़ खाते हैं वो हमको टेस्टी लग रहा है या ख़राब लग रहा है, है ना, हमको उस चीज़ का टेस्ट बताता है कि ये मीठा है या कड़वा है, तो हमको टेस्ट में हमारी हेल्प करता है। और साथ में टॉक यानी कि बात करने में, मैं आपसे बात कर रही हूँ किसकी वजह से, टंग की वजह से। तो टंग की हेल्प से हम बात कर पाते हैं और साथ में टंग हेल्प करता है टेस्ट के लिए। ओके, तो ये हो गया हमारा question number four. Question number five क्या कह रहा है, how do you use your legs. Legs यानी कि अपने पैरों का आप कैसे इस्तेमाल करते हैं, how do you use your legs, पैरों का इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो आंसर क्या देंगे, वी यूज, वी यानी कि हम लोग, यूज हम लोग यूज करते हैं आवर लेग्स अपने पैरों का, टू वॉक यानी कि वॉक करने में, चलने में, रन दौड़ने में, भागने में, ठीक है, जंप कूदने में, डांस नाचने में और स्टैंड यानी कि खड़े होने में। इन सब चीज़ों में हम अपने लेग्स का इस्तेमाल करते हैं, बिना पैरों के हम ये चीज़ें नहीं कर सकते। ठीक है बच्चों, तो ये हो गए हमारे क्वेश्चन आंसर। ओके, हमारे हेयर समर और विंटर में क्या हमारी मदद करते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन था what is the use of ear, हमारे कान का काम बताइए, हमारे नॉस्ट्रिल का काम बताइए, हमारे टंग का काम बताइए और हमारे पैरों के काम बताइए। क्लियर, समझ आ गया आपको? तो ये आज का हमारा हो गया एमसीक्यू और, अ, क्वेश्चन आंसर। ठीक है, अब क्वेश्चन आंसर को देखो मैं छोड़ रही हूँ, वीडियो किस लिए छोड़ रही हूँ, पॉज करना है आपको, इसको रोकना है वीडियो को यहीं और ये आराम से लिखते जाना है। ठीक है, जब आप लिखते हैं ना, वीडियो को पॉज तो कर दिया आपने और लिख भी रहे हो, तो आप देखेंगे कि लाइटिंग, जो लाइट होता है उसका पावर अपने आप वो ऑफ हो जाता है। तो बीच बीच में जैसे आप लिख रहे हैं ना, तो बीच बीच में वीडियो को ऐसे थोड़ा सा टच कर दिया करो, थोड़ी थोड़ी देर पे टच कर दोगे तो वो जलता रहेगा, वो कंटिन्यू आपको दिखता रहेगा ऐसे। ठीक है, तो वीडियो पॉज करिए और लिख लीजिए आप लोग।
तो सबने वीडियो को रोक रखा है, पॉज कर लिया, ठीक है। अब इस तरीके से आप ये वीडियो को लिख लेना बच्चों, और यहाँ तक आपका काम कंप्लीट सुंदर राइटिंग में, और धीरे धीरे बोलते हुए लिखेंगे, ठीक है ना, रीड करते हुए बोल बोल करके आपको लिखना है। और सैटरडे का जो टेस्ट होने वाला है उसका मैं इंफॉर्मेशन दूंगी, उसको ज़रूर ध्यान से आप देख लेना कि किसका टेस्ट होने वाला है। morning oral का टेस्ट होगा, लेकिन उसमें कौन सा चैप्टर होगा वो आप देख लेना, ठीक है ना। अभी मैं इन्फॉर्मेशन दे दूंगी और तैयारी कर लेना, सभी बच्चे टेस्ट देना। देखो इस सैटरडे को बहुत सारे बच्चों ने टेस्ट दिया था और टेस्ट के नीचे सारे कमेंट में आप देखेंगे ना, सब बच्चों ने अपने मार्क्स डाले हैं कि मेरे इतने मार्क्स हैं, मेरे इतने मार्क्स हैं ना, तो सबके मार्क्स वहाँ पर हैं। तो आप लोग भी टेस्ट देना और अपने मार्क्स लिखना कमेंट बॉक्स में, फिर मैं उस हिसाब से आपको good, very good, excellent, well done दूंगी, ठीक है। तो इतना ही है आज के लिए, स्टडी करते रहना बच्चों। Okay, have nice day.